नमस्कार, जंतर मंतर के धरना स्थल पर मैं उपस्थित हूँ। मैं दिखा दूँ, सुबह सुबह का समय है, नौ बज चुके हैं, साढ़े नौ के करीब होने वाले हैं और और जंतर मंतर पर क्या चहलकदमी है, किस तरीके से धरने लगे हुए हैं, मैं दिखा दूं। वहाँ गेट से मैं कहूँगा एक बार घुमाते हुए दिखाते जाएं। पुलिस की पूरी व्यवस्था है और साथ में अर्धसैनिक बल भी अपना मोर्चा संभालने में जुटे हुए हैं। मैं बता दूं कौन-कौन से धरने लगे हुए हैं आज। आज पहलवानों का धरना है, एज इट इज़ चल रहा है वो लगातार। लेकिन मैं आज आपको कुछ और दिखाना चाहता हूँ। मैं दिखाना चाहता हूँ किस तरीके से धरने होते हैं जंतर मंतर पर और कौन से ऐसे धरने हैं जो गायब हो गए हैं, क्या हुआ है उनके साथ, क्या वजह रही कि आज वो धरने नहीं हैं। तो मैं दिखाना चाहूँगा, मैं कहूँगा अपने कैमरामैन से कि पूरा घुमा के दिखाएं कि किस तरीके से पूरा अभी खाली है और पूरा एरिया एकदम पूरी तरीके से संवेदनशील हो गया है, इसलिए जगह-जगह बैरिकेटिंग की गई है, रोक कर लोगों से चेक किया जा रहा है। और अब मैं लेके आया हूँ आपको एक ऐसी जगह जहाँ लगातार पिछले कई दिनों से धरना था, दो महीने से ज़्यादा से धरना था। ये वो धरना है, स्थल है, यहाँ पर पूर्व सैनिक बैठते थे। OROP में जो विसंगतियाँ थी उनकी डिमांड के लिए, लेकिन आज दिखा दूँ मैं, देखिए पूरी तरीके से बिछा हुआ है, लेकिन एक भी व्यक्ति यहाँ उपस्थित नहीं है। क्या हुआ, क्यों नहीं आए, क्या OROP-2 में जो विसंगतियाँ थी उनकी मांग पूरी हो गई है या फिर ये लोग आने वाले हैं, क्या ये समझ में नहीं आ रहा है। कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं आने की, लेट क्यों हो गए हैं आज? एक दो लोग आए हैं एंट्री करके, तो ये धरना स्थल पूरी तरीके से खाली है। और OROP-2 के लिए कहीं ऐसा तो नहीं कि OROP-2 की मांगें पूरी हो गई इसीलिए आए हैं, लेकिन एक दो लोग अभी धरना में आ गए हैं अपनी बैटरी वैटरी लेके। आज ये लेट हुए हैं। अभी मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से ये चल रहा है, लगातार संघर्ष जारी है, लोग आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मैं बता दूं धरना कमज़ोर हो रहा है। और बहुत दिन होने के बाद है ना, सैनिकों का जो जोश है वो भी कम होता जा रहा है, संख्या कम हो रही है। क्यों हो रही है, क्या वजह है, क्या थक गए हैं या हार गए हैं या फिर फिर से नई छलांग लगाने की तैयारी है। देखिए मेरे कहते कहते ही कुछ लोग, चार पांच लोग धरना स्थल पे आ गए और अपना जो प्रोटेस्ट है अब वो शुरू करेंगे। लेकिन मैं ये बता दूं कि बहुत ज़्यादा इस समय सख्ती है, Delhi में पाबंदी है और ऐसा लग रहा है कि अब सरकार एकदम अलर्ट है और कोई भी अगर गड़बड़ी पैदा करने की कोशिश करेगा तो उसे बख्शा नहीं जाएगा। जंतर मंतर से Mini Sansad के लिए मैं मनोज स्वराजी, जय हिंद, जय भारत।